कि नमस्कार दोस्तों तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप एक्सल से अपना जो है पीडिएफ दॉक्मेंट कैसे क्रिएट कर सकते हो आपको यह पता ही है कि जो नहीं वर्जान आ रहे हो से आप से वेज की उप्शन यूज करके कर सकते हो लेकिन आज मैं है कि हमा encountered that stoodemanอμै पास मोच हें तो ओन बेदद करने कर लिए हमें काफी टाइम लग जाएगा रिबूट वोड़ानेमिक होती है नहीं कोइज होती है और टाइममिक होती है मैं कही रपोर्ट चेंज होती है कर लिए है कई रुपोर्त स कोशेंट करने के दीश धोलुचित है तो उसके लिए हमें हमारे पास एक संद में करना है तो कैसे हो गई हैं तो हमारे पास एक जो फॉर्मूला है जो लगता है हमारे कमांड लाइन में वो यह रहा हो आपकी स्क्रीन के उपर जिसमें हम यूज करते हैं expression.export as fixed format उसके अंदर function के जो हम पास करते हैं variables हो है type, file name, quality, include.properties, ignore print area, from, say to, open after publish तो आयो दोस्तो one by one हम इन सब के बारे में देखते हैं तो सबसे पहले तो आ जाता है expression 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 क्या है expression में आपकी आ सकती है workbook आ सकती है आपकी range आ सकती है आपका जो object है वो आ सकता है तो यह expression उसको रिप्रेजेंट करता है इसको आप replace कर सकते है अपनी requirement के according range के साथ वरक बुक के साथ वर्क्षीट के साथ आपको जो भी आपका ना जाहिए यहां पर लिख सकते हैं तो लेटर ओन मैं वीडियो में आपको उनकी एक्जामपल के साथ भी आपको दिखा दूगा कि कैसे आप पीडिया जो है वो प्रिंट कर सकते हो तो नेक्स्ट ऑप्शन आ जाती है हमारे प सभी आइब करना जाए हुए है तो चीह व्योट पिल्श टाइप घुटमी अग्सल सकते हैज अप यह यहां भी ईलागल पर एक्सल्ट न के जा रहुता है फडियो अक्सल्ट करने जा जा रहे हो जो भी आप बनाने जा रहे हो वो PDF के फॉर्मेट में होना चाहिए और सेकेंड टाइब आ जाती है एक्सल टाइप XPS जिसकी वैल्यू आनोगी एक्सल टाइप XPS जो है Microsoft का आल्टरनेट फॉर्मेट था PDF के लिए जो कि इतना पॉपलर नहीं हो पाया इन दोनों में से एक आपको पास करना है एक्सल टाइप PDF या एक्सल टाइप इन दोनों में से आप कौन सी आउट्पुट लेना चाते हो वह आपने यहां पर जो है वह टाइप कर देनी है इस जो फॉर्मले के बाब टाइप में आपने याव लिकिदेना Excel type PDF Excel type Excel S तो यहां पर हो गया फाइलनेमे जो भी आपकी फाइलनेम है डिरेक्ली आपने जो भी आपने अपने अपने फाइल का नाम रखना है वो यहां पर आ जाएगा जैसे भी आप रखना जाओ डेली रिपोर्ट रखना जाओ देट के साथ तो किया है आपको अलग-लग थोड़ा सा अमेंडमेंट करनी पड़ेगी या फाइल नेम अपने अकॉर्डिंग भी आप जो भी रखना जाए रेंडमली रख सकते हैं फाइल नेम के साथ क्या होता है कि बाइडिफॉल्ट जिस भी डारेक्टरी में आपकी जो एक्सल पड़ी हुई है जो एक्सल पड़ी है जिसे आपेड़ेफ में प्रेंट करने जारहे ह Wing fij दो वहीं पर बाइडिफॉल्ट जो है आपकी PDF बन जाएगी अगर आप चाहते हो कि आपकी custom directory में हो अपकी मर्जी से हो तो आप एक अपना path भी define कर सकते हो कि इस particular path पे ही जो आपकी PDF वो create हो या अगर आप चाहें कि जहां पे अभी आपकी Excel पड़ी हुई है तो वहाँ पर कोई अलग folder में जो है export हो तो आप क्या करोगी जो VBA के एक function आता है application.path उसको use कर लोगे यानि कि by default जो जहां पे भी आपकी जो file पड़ी हुई है Excel की उसका path उठा ले और उसके बाद अगर आजाती है आपकी file की quality file quality में दो अब्जक्ट्स हो पास होते हैं या argument पास होते हैं सबसे पहला आजाता है उसमें Excel quality standard यानि कि जो आपकी standard quality है उसमें PDF जो होनी चाहिए बननी चाहिए या second option आजी थी Excel quality minimum जो minimum file की quality हो उसमें print हो जाएगी आपकी PDF तो यह दो आर्गमेंट ज होगे उसके बाद आजाता है include properties include properties simple है कि आपका जो document के properties है वो इंक्लूड होनी जाहिए पीडिये फाइल में या नहीं इसका simple pass होता है true या false तो यहां पे आप true या false पास करोगे तो आपकी जो document properties है वो उसके साथ include हो जाएगी या नहीं होगी यह आपकी option के पर डिपेंट कि आप जो है कि अपने हिसाब से जो जैसे भी by default printing के option बनती है वैसे रखना चाहते हो या आप print area के according print करना चाहते हो उसके बाद क्या option आज जाती है from or to की from or to simply यह जैसे कि आपको पता ही है कि कौन से page से लेकर कौन से page तक आपको print चाहिए अगर आप from or to skip भी कर दें तो by default जितने भी pages available होंगे वो सारे के सारी जो है वो PDF में बन जाएंगे convert हो जाएंगे अगर आप from or to define करते हैं कि मेरेको इतने page से इतने page तक चाहिए तो उतने page तक जो है print PDF को convert करेगा अगर इनकेस आपके print के जो pages कम हैं लेकिन आपने यहां पर define का दिया कि मेरेको 1 से 100 तक चाहिए लेकिन आपके print के pages 50 है यह PDF के pages 50 है तो वो automatically 50 page ही create करेगा यह नहीं है कि वो 50 page blank create कर देगा वो 1 से लेकर 50 तक आपके page जो है वो create कर देगा और उसके बाद option आ जाती है open after publish या फाइल जो है आपकी open हो जाएगी अदरवाइस जो फाइल है आपकी वो जो बनके as it is हो जाएगी बन रहेगी तो यह दोस्तों इससे एक example के जरीए समझते हैं तो मैंने यहां पर अपनी PDF ले ली मैं एक नई PDF एक्सल उपन कर लेता हूं एक्सल मैं उपन कर ली यहां पर मैं अपने ड्वलपर टैम में जाता हूं ड्वलपर टैम में मैं इंसर्ट कर लूँगा एक active x object जिससे कि मैं command 9 create करूँगा यहां मैं इसे customize भी कर सकता हूं सिरफ Administration code के जरीगा सकते लीकिन में बटन के जबतन के जद्रू. तो में इसे इसे button के जरीए ही करना पर संद करूँगा अगा, तो मैं में में एक support क्रेट किया है तो मैंने ऑपन करूट कर आँ करना自 तो मों में इसे AA走了 का करूँगा, है हम यहां मैं लखता हूँ message box है है अब यह यह दि यहां दिजिएगा कि मैंने इस फायल को जो है accident XLS में नहीं से में ड़ी सिंभी आ इन में WR 750 είναι में में सेमें DVD क Mormajer चाला इसे में सुनिंग ऑ और उड़ी मैंने क्लिक किया तो यह मेरे पास मैसेज आ चुका है इसके बाद मैंने काया करना है यहां पर इसके पर यहां पर सबसे बेले आता है expression expression में मैं आप क्या करने जा रहा हूं मैं करूंगा कि मेरी जो excel की sheet है जहां पर जो मर्जी लिखाओ जो भी लिखाओ यहां पर स्पोस करो मैं लिख से तो 1 2 3 4 4 5 6 7 8 9 और 10 तो यहां पर मैं लिख लेता हूं कर्स्पोंडिंग कोई ब्यक्षर यहां पर रख लेता हूं यहां रखने थे नाम यां अपने फाइल के तो मेरी इंट होगे अब यहां पर मैं लिखूंगा अपना function तो function लिखने के लिए मेरे को करना क्या है यहां पर जाना है अब जाने के बाद यहां पर अब मेरे पास वरकशेट उपन है यह वर्क बुक अधिस वर्क भूक है जैसे मैंने इससे लिख लिया यह मेरी अटोमाटिकली हो गई कि मेरी इसी वर्क पे जो मैं काम करना हूं वो प्रेंट होना जागी अगर मैं चाहूं कि मेरी पर्टिक्वलर शीट आपके जैसे कि आप मेरी देख नो कर देखिंगा देख़ मैं रहाल यहां पर मैं अपनी शेतवन का नाम है यां फिर मैं यहां पर डते लिख सकता हूं एक्टिव शीट है शेट है तो यह एक्टिव शीट होगी मेरी उसके बाद मैंने लिखना अपना फंक्शन एक्स ओट एस फिक्स्ट और में यहां पर अब इसे मैं मुल्टिपल लाई में लिखूगा इसी में करूगा इसे डिवाइड करूगा यहां पर मैं अंडर स्कोल लगांगा तो सबसे बेले मेरे भी और इसे अज्टे पंट से बताना उसको टाइब के बताउंगा अपनाई है एक्सलिह उसको आपिष झाईच्टक तुब्यूंगा एक्सलिवा पूट्डीप खीडियके शोगी में है अन्यम में को बताहूँ करूँ मैं इसको बताउंगा फाइलने अब मेरे जो हैं कि थिक होने कि वज़े में सकोड में फो यहाँ पर मैं गिर्इक्टरी ए वहीं पर मैं इसको एक्सबॉर piss कर रहा हूं तो मैं यहाँ पर लेता हूं न्यूंत प्रियर इसको मैं ऐसे लिख लेता हूं टेस्टिंग डॉट पीडियूप मैंने ज्यादा लगा लिया तो इसे में फटा देता हूं पीडियूप को घ्रह्चे मुट terror Father data include document provide These को मैं और अचाहिए कोई प्रप्प्टी नहींचई तो यह हो गया मेरे यहाँ पर यसके बाद आजाता है इंग्नोर प्रिंट ऐरिया इस नहीं और अرجंते अग्षा, उसके और लोगा पॉर्थ, इस नेक्स्ट लाइन, अब फ्रॉमोटू, जैसे कि मैंने आपको पता है, इसे स्किप भी कर सकते हो, अगर रिलखाना चाहे हो, जैसे कि मैं यहां पर लिखी देता हूँ फिर स्थावावन। from 1 से लिकर 2 तक अब मैं यहां पर बटन प्रेस कर रहा हूं बार बार एंटर कर बिना उसको अंडरलाइन की हुए अंडर्स्कूर की है तो वो बार बार उसकी इशू जो है मेरे को एरर दे रहा और उसके बाद आ जाता है है ऊपन आफ्टर का प्रेश आभी का यहां पर मैं जिता हूं ब्रू चीका दोस्तों मैं ठीके जुए यहां पर फंक्शन तरीड का फंक्शन हो जाएका अब इसमें एक एरर दे रहा है उसको मैं देखता हूं क्या एरर है यहां पर इसे में करता हूँ सिंगल CORE में तर देखता हूँ यह पास किया है उसके बाद मैंने कुमा लेही लगाया है अभी आप आप मेरा है आप मेरा कर नवर्ट हो चुका है तो यह मेरे बन गई है सारी की सारी फायल इसे में कर लेताओ ने जाता हूं वापीस एपने फंक्शन पे इसे में design mode से हटता हूं चेक करता हूं यह function अब मारे बूर्टल पर प्रेस्ट किया यह रहु जै क्या किया इसने इस दाटा था उससे प्रिंट कर दिया सा थो कि मैं मैं इसकर कमान बटन करने के लिए अगर आप चेक करना जाहें उट सब्सक्राख करने है अब do o यह देखिए और यह देखिए अब इसे मैं करता हूँ कुमांड बटर पे अगें प्रेस यह देखिए इसने जो है प्रेंट कर दिया है मेरा एक्सल का जो भी डाटा था पीडियेफ में आई हो आपको यहां से पता लग गया होगा कि यह फंक्शन कैसे काम करता है अब इसे अ यह मैंने एक फॉल्ड क्रेट करता है यहां पर आटमेटिकली यह बन गया है फोल्ड अब यहां पर अगर मैं एक फॉल्ड कर लों इसका नाम में रख दो वान्टू थृ अब इसमें मैं जो है अपना प्रिंट करना जाओं फाइल तो यहां पर मिरे को क्या करना होगा प्रिंट करना लाइन तो यहां पर मैं एक फॉल्ड का नाम देना है तो यहां पर मैं रख दूँगा ऐसे इस चीज़ को तो इसके बाद क्या करें यह जो मेरा फॉल्डर है 123 यह देखिए यह खाली है न भी यहां पर यह फाइल को क्रीट कर देगा तो यहां पर मैं जो एर था वो इस वज़ा था था क्योंकि मैंने अपना एप्लीकेशन डॉट पालिक यहां पर लिखना था एप लिकेशन बात की जगह पे एक्टिव वर्क बूक एक्टिव वर्क बूक टॉट पाथ तो यहां पर अब जो है वह आटमेंटिकली क्रिएट करेगा लेगा ल फूल्डर में मेरा जो फाइल है वो भी उसने क्रिएट कर दी अगर आप इसे डानामिक और करना चाहें तो आप इसे के साथ इसको डेट में अमेंट कर सकते हैं तो इस चीज को हम थोड़ा सा और कस्टमाइज करेंगे इसके साथ हम लगाएंगे रेंडम फंक्शन रेंडम ऑपने फॉल्डर फाइल को जенरेट यह देखे मने फाइल की यहां पर देखे हम यह मेरी अगें करता हूं और यह पप्लिश कर रहा है यह देखिए यहां पर इसने सेकंड फाइल भी क्रिएट कर दी और इसे मैं अगेन करूं चाहे तो यह देखिए इस तरीके से भी मैं चाहूं यह मैं इसको कस्टमाइज कर सकता हूं अपने इस कोड को आपको यह हमारी वीडियो पसंद आई होगए कि मैक्रो के जरी हम कैसे पीडियाफ जो है क्रिएट कर सकते हैं तो मेरे को तो प्रावलम हारी थी अलग-लग शीट्स को जनरेट करने के लिए अलग-लग पोर्ट्स को जनरेट करने के लिए तो अगर आपको भी ऐसी कोई दोस्तों के साथ और अगर आप हमारी कोड को एक्स्टेंट करते हैं और भी यूज़ करते हैं तो kindly हमारे जो कमेंट सेक्शन है उसमें जरूर हमें बताएं कि आपने इस कोड को कैसे और एक्स्टेंट किया ताकि और दोस्तों को भी पता लग सके कि इस कोड को कैसे लुर्यूमें नन्यवा